इस चैनल पर हम आपके लिए रहसे में और स्वास्ता समंदे सभी बाते देकर आते हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को ज़रूर दबाए इससे हमारी आने वाली सभी वीडियो की नौटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले हमारे बुज़ूर्क अक्सर गूड और चना खाने की सलहा तिया करते हैं दरसल गूड से खुन बढ़ता है और चना स्टैमिना बढ़ता है गूड और चना साथ में खाने से बहुत से स्वास्तला होते हैं आज हम आपको इसी के बारे में बताने जा रहे हैं तो आईए जान लेते हैं गूड और चना साथ के खाने से फायदे गूड और चने में काफी मातरा में प्रोटीन पाया जाता है जो मासपेशियों को मजबूत बनाने में मदद करता है जिम जाने वाले पुरिशों को हर रोज इसका सेवन करना चाहिए गूर और चने को मिलाकर खाने से दिमाग तेज होता है इसमें विटैमिन B6 होता है जो याददाज बढ़ाता है गूर और चने में कैलिशियम होता है जो हड्डियों को मजबूत करता है इसके रोजाना सेवन करने से गाटिया की रोगियों को काफी फाइदा होता है शरीर का डाइडेशन सिस्टिम खराब होने की वज़र से कब्स और एसिडिटी की समस्य हो जाती है ऐसे में गूड और चने खाए इसमें फाइबर होता है जो पाचन शक्ति को ठीक रखता है चने और गूड खाने वाला व्यक्ति की कमजूरी दूर होकर शरीर हिस्टर पुष्टर रहता है शरीर में बल्वान और तेज बना रहता है इसमें फॉस्परोस होता है जो जातों के लिए काफी फाइदेमन है इसके सेवन से दात मजबूत होते हैं और जल्दी नहीं तुटे जिन लोगों को दिल से जूरी कोई समस्या होती है उनके लिए गूड और चने का सेवन काफी फाइदेमन है इसमें पोटेशियम होता है जो हार्ट अटेक होने से बचाता है गूड और चने का सेवन करने से मोटा बाद दूर होता है उमीद करता हूँ दोस्तों यह जानकारी आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और शेयर जरूर करे किसे भी तरह की मदद अत्वा सुझाओ के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें